दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए इंक्रेडिबल नेचर को और पाईए लेटिस वीडियो जो देखा होगा जो दिखने में बेहदी खुबसूरत होता है हम बात कर रहे हैं किंग फिशर के जिसे आम तोर पर हम नीलकंट के नाम से भी चानते हैं दोस्तो नीलकंट को हिंदी भाषा में एक और नाम से भी बुलाया जाता है यह नाम बड़ा ही लोकप्रिय है इसे आप लोग ढूनकर कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं किंग फिशर की तेजी इसकी मेन इस्पेशिलिटी है यह सेकेंड डों में ही मचली को पानी के अंदर से खीचकर काम तमाम कर देता है और इनको मचली का शिकार करना भेल हधी पसंद होता है किंग फिचर की पूरे विश्व में लगबग 90 इस फिसीज पाई जाती है और जादातर एशिया, अफरीका, आस्ट्रेलिया और साउत अमेरिका में पाई जाती है किंग फिचर का साइन्टिफिक नेम LCD नी डाई है यहां कॉर्डेटा संका प्राणी है जो एनिमेलिया किंगडम की श्रेणी में आते है किंग फिचर रंगिन फक्षियों की इस फिसीज में से एक है यहां जादातर कम ही देखने को मिलते हैं क्योंकि यह शाई नीचर की होते है किंग फिचर का हाकार छोटा होता है इसके लगबख 4 cm लंबी तेज और नुकीली चोच होती है इसके अलावा इसकी छोटी सी पूच और दो छोटी छोटे पैर होते है इनके यह छोटे छोटे पैर किसी भी जगह पर तेज फगड़ बना सकते है यह ज़्यादतर नदी और तालाबों की किनारे पाए जाते है क्योंकि मचली तो इनका फिवरेट खाना है एक शोध के मुताबिक किंग फिचर स्किल्ड हांटर की शेहनी में आते है इनका अपने शिकार पर किये गए हामलों में से 99% शिकार पुरी एक्यूरेसी के साथ होते है किंग फिचर की सबसे छोटी स्विचिज अफ्रिकन ड्वार्फ किंग फिचर एस्विडना लेकॉंटी है इसका अवरेज साइज 10 सेंटी मीटर और एवरेज वेट 10.4 ग्राम होता है जबकि इनकी बड़ी स्विचिज दुजाइंट किंग फिचर मेगा सेरायल मेक्सीमा है जिसका अवरेज साइज 45 सेंटी मीटर और एवरेज वेट 360 ग्राम होता है किंग फिशर के आँखे बहुत ही तीज होती है यहाँ हवा से जमीन पर और पानी के उपर उड़ते वे भी 99% accuracy के साथ शिकार कर सकता है किंग फिशर कारणी बोरुष रेड़ी में आते हैं यहाँ ज़ादतर मचली, क्रेफिश, मेंधक और स्नेल्स खाते हैं किंग फिशर एक विशेश प्रकार की चिलाने वाली तेज आवाद निकालते हैं जिसे लाफिंग जैक नाम से जाना जाता है किंग फिशर जदातर नदियों के किनारे ही गोसले बनाते हैं यहाँ गोसले तीन से आठ फिट तक लंबे छेद में होते हैं किंग फिशर को एक्टिव बर्ट से भी जाना जाता है यह सुबह और शाम ज्यादा एक्टिव रहते हैं इनकी मैक्जिमम स्विट 60 से 70 किलोमेटर परहार हो सकती है यहाँ गर्मियों के महीनों के दोरान ही जादातर दिखाई देते हैं दोस्तों आपने किंग फिशर को डैविंग करते हुए तो जरूर देखा होगा यह नहाने के बड़े शौकीन होते हैं और इन्हें साफ सुत्रा रहना भी बेहत पसंद है मेल किंग फिशर और फिमेल किंग फिशर दिखने में एक जैसे होते हैं इन्हें पहचानना मुश्किल हो जाता है, इनके रंग की चमक से ही इन्हें पहचाना जा सकता है फिमेल किंग फिशर मेल किंग फिशर की तुल्णा में ज़्यादा चमकदार होती है इसके अलावा फेमेल किंग फिशर की चूँच का निचला भाग औरेंज कलर का होता है किंग फिशर का उस्तन जीवन काल 6-10 साल तक होता है बात करने के लाइफ सैकल की तो फेमेल किंग फिशर एक बार में 2-10 अंडे दे सकती है और इन अंडों को दोनों ही मिलकर बारी-बारी से सेते है अंडों से निकलने के बाद बेबी किंग फिशर लगबग 3-4 महीने तक अपने माता-पिता के साथ ही रहते है इसके बाद यहां मैच्वर एडल किंग फिशर में बदल जाते हैं और अपना जीवन अलग जीते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले और अपडेट्स पर बने रहने के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएं